Hello students, you most welcome. इस टाइप को हम 10 सेकंड में आराम से कवर कर सकते हैं और ये एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो, किसी वस्तु को 8% हानि के बदले 12% लाभ पर बेचा गया, जिससे एक हज़ार रुपये अधिक प्राप्त हुए। वस्तु का वास्तविक कीमत क्या है बताना है। देखो, किसी वस्तु को 8% हानि, इस लॉस के बदले कहा गया है कि 12% प्रॉफिट पर बेचा गया है, जिसके कारण यहाँ पर कितना प्रॉफिट हुआ है, एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है। लेकिन प्रतिशत में देखो, यहाँ पर 8% लॉस और 12% प्रॉफिट, तो कितने का डिफरेंस आ गया यहाँ पे, 12 और 8 20% का डिफरेंस आ गया, जो कि एक हज़ार रुपये के बराबर है। तो आप यहाँ से 100% वैल्यू आप निकाल लो। देखो, 20% को आप 100% बनाओ तो आप किसका मल्टीप्लाई करोगे, बीसा पंजे सौ, तो ये हो जाएगा 100%। आपने इधर 5 का मल्टीप्लाई किया तो आप इधर भी 5 का मल्टीप्लाई कर लो, आपका आंसर आ जाएगा कि 100% उस वस्तु की कीमत पाँच हज़ार रुपये है। डेट मीन्स उस वस्तु का वास्तविक मूल्य कितना है, पाँच हज़ार रुपये। Option B is right answer. इसी प्रकार से हम और भी क्वेश्चन बनाने का कोशिश करते हैं। यदि किसी वस्तु को 5% हानि के बदले 5% प्रॉफिट पर बेचा जाता है, जिससे सात दशमलव पाँच रुपये अधिक प्राप्त होते हैं, बताइए वस्तु की वास्तविक कीमत क्या होगी। देखो क्वेश्चन में क्या कहा है, 5% हानि, 5% लॉस के बदले कहा गया है कि 5% का प्रॉफिट पर बेचा गया। तो यहाँ पर एग्जामिनर ने कह दिया कि उसे रुपए में सात दशमलव पाँच रुपये का फ़ायदा हुआ, मुनाफा हुआ, अधिक मिले हैं। यहाँ पर ये रुपए में सात दशमलव पाँच रुपये का है, लेकिन आप अगर देखोगे परसेंटेज में, देखो 5% लॉस और 5% प्रॉफिट, आप इन दोनों को जोड़ोगे तो आपको यहाँ पर 10% मिलेगा। अब ये 10% का डिफरेंस यहाँ पर क्वेश्चन में सात दशमलव पाँच के बराबर दिया, आप इसका 100% वैल्यू निकाल लो। आप क्या करोगे, 10% को 100% बनाने के लिए आप किसका मल्टीप्लाई करोगे, 10 का। आपने 10 का मल्टीप्लाई इधर किया तो आप 10 का मल्टीप्लाई इधर भी करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा यहाँ पर, पिचहत्तर रुपये। मतलब कि उस वस्तु की वास्तविक कीमत पिचहत्तर रुपये हुई। ठीक है, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। एक और क्वेश्चन देखते हैं।
किसी वस्तु को 10 प्रतिशत हानि के बदले 12 प्रतिशत लाभ पर बेचने पर एक हज़ार सात सौ सत्रह रुपये अधिक मिलते हैं, तो वस्तु की वास्तविक कीमत बताइए। यहाँ पर क्या बोला है, अब डायरेक्ट सोल्व करो। टेन परसेंट लॉस का है, इसके बदले ट्वेल्व परसेंट प्रॉफिट पर बेचा गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखो डिफरेंस कितना हो रहा है परसेंटेज में, परसेंटेज में यहाँ पर डिफरेंस हो रहा है। देखो लॉस और प्रॉफिट कितना डिफरेंस हुआ यहाँ पर टोटल ट्वेंटी टू परसेंट, ठीक है। डिफरेंस मतलब घटाना नहीं है, आपको ये अंतर देखना है कि इसमें कितना प्रॉफिट हो रहा है। देखो दस परसेंट यहाँ कवर किया है उस वस्तु ने और बारह परसेंट इधर कवर किया है, मतलब कि लॉस को भी कवर कर लिया और इधर प्रॉफिट को भी कवर कर लिया, टोटल बाईस प्रतिशत कवर किया है। और क्वेश्चन में दिया है कि यहाँ पर एक हज़ार सात सौ रुपये कवर हुए हैं। आप यहाँ से इसका वैल्यू निकालो। आप क्या करोगे यहाँ पर, आप यहाँ पर बाईस बटा सौ करो, आपको यहाँ पे समझ में आएगा। धीरे से मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। एक हज़ार सात सौ सोलह रुपये, ठीक है। आप यहाँ पर इसकी कीमत निकालो। आप यहाँ पर हंड्रेड प्रतिशत की मल्टीप्लाई करोगे आप, तो यहाँ पर आपका हंड्रेड परसेंट वैल्यू आ जाएगा। यहाँ पर देखो आप, यहाँ आप इस प्रकार से कर सकते हैं। आप बाईस की टेबल से देखो, आप धीरे से दो की टेबल से काट सकते हो या फिर ग्यारह की टेबल से काटो। ग्यारह दूना बाईस, यहाँ पर देखो कितनी बार जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, कितना बच गया यहाँ पे छः, इसको दिया इकसठ बना, ग्यारह पाँच पचपन, यहाँ कितना आ गया वापस छः बच गया, तो ये छाछठ बना लेगा, ग्यारह छः छाछठ हो गया, ठीक है। आप दो की टेबल से काटोगे तो ये कट जाएगा, देखो सात बार, जो कि चौदह कंप्लीट होता है, एक बचा है तो ये सोलह बन जाएगा, कितनी बार चले जाएगा आठ बार, तो आपका आंसर कितना आएगा अठहत्तर गुणा सौ, मतलब कि सात हज़ार आठ सौ रुपये उस वस्तु का वास्तविक मूल्य है, ठीक है। Option D is right answer. इस प्रकार से हम इन क्वेश्चंस को मात्र 10 से 15 सेकंड के अंदर कवर कर सकते हैं, ठीक है। ये आपने एक टाइप कंप्लीट किया। अब अगले वीडियो में आप इससे बेहतरीन वो एक रुपये में पाँच ट्रॉफी या दो रुपये में दस ट्रॉफी, इस प्रकार के हम टाइप को कवर करेंगे। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो सारे वीडियो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, तो आप विजिट करके सारे टाइप को कवर कर सकते हैं। All the best.